नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अनअकैडमी में। A very good evening to all of you. मेरा नाम है संदीप, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों आज के इस सेशन के अंदर हम बात करने वाले हैं DSSSB JE से रिलेटेड जो भी previous year questions हैं उनके बारे में। साथ ही साथ में कि इस क्वेश्चन जो ये एग्जाम है इसके बारे में ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं, तो ये इस एग्जाम से स्पेसिफिक तीसरा सेशन है। This is the third session. हाँ जी, सभी को नमस्कार, सभी को गुड इवनिंग। जैसा कि आप सभी को पता है दोस्तों, civil 101 के ऊपर बहुत सारे सब्जेक्ट्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं और साथ ही साथ में एग्जाम स्पेसिफिक क्वेश्चंस जो हैं वो भी हम करते हैं। शाम को अनअकैडमी की Special Classes होती हैं, उनके अंदर भी हम बहुत सारे क्वेश्चंस जो हैं वो प्रैक्टिस करते हैं। तो अभी DSSSB JE exam से रिलेटेड हम क्वेश्चंस कर रहे हैं। कल हमारा जो सेशन होगा उसके अंदर हम बात करेंगे झारखंड जो जेई है या JSSC JE से रिलेटेड जो टॉपिक्स हैं, कैसे क्वेश्चंस वहां पे पूछे जाते हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे कल सुबह के सेशन के अंदर। तो कल मॉर्निंग में हमारा एक और सेशन है जिसके अंदर हम उस एग्जाम से स्पेसिफिक बात करेंगे। आप में से बहुत सारे दोस्तों ने जो हमारी फर्स्ट वीडियो थी DSSSB JE की, उसके नीचे भी कमेंट करके बहुत सारे एग्जाम्स के बारे में बोला था कि इन एग्जाम्स के ऊपर भी वीडियोज जो हैं वो बनाएं, तो उनके भी सेशंस हम रखेंगे। तो वन बाय वन हम मूव करते जाएंगे। सो, बात करते हैं दोस्तों अनअकैडमी की। तो अनअकैडमी के ऊपर जैसा कि आप सभी को पता है, अनअकैडमी की Special Classes होती हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट होती हैं, बस इनको देखने के लिए अनअकैडमी ऐप डाउनलोड करनी है आपको। और टाइमिंग जो हमारी Special Classes की रहती है वो शाम को 8 बजे, 9 बजे। तो जैसे आज 9 बजे जो हमारी क्लास है वो आज 9 बजे है। आरसीसी से स्पेसिफिक क्वेश्चन जो हैं वो 9 पीएम के सेशन के अंदर हम करेंगे। तो टाइम है 9 पीएम स्पेशल क्लास का, इस यूट्यूब सेशन के जस्ट बाद में आरसीसी के क्वेश्चंस हम करेंगे। इसके अलावा दोस्तों अनअकैडमी की ऐप के ऊपर जो पेड बैचेस होते हैं, Subscription होते हैं, Subscription के ऊपर भी बहुत सारे बैचेस जो हैं वो चल रहे हैं। अगर आप उनके अंदर पढ़ना चाहते हैं तो उनके लिए भी एनरोल कर सकते हैं। JSSC JE के लिए टेस्ट जो है वो भी अवेलेबल है। अलग अलग एग्जाम्स के लिए टेस्ट जो है टाइम टू टाइम आते रहते हैं ऐप के ऊपर। तो अनअकैडमी की ऐप के ऊपर सबसे पहले अपना गोल सेलेक्ट कर लीजिए कि आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। गोल सेलेक्ट करने के बाद गेट Subscription पे क्लिक करना है, ड्यूरेशन सेलेक्ट करनी है कितने ड्यूरेशन के लिए Subscription चाहिए, फिर कोड SANDEEP11 आप यूज कर सकते हैं। अनअकैडमी की वीडियोस में आपको कुछ भी इनअप्रोप्रिएट, इनअप्रोप्रिएट कंटेंट अगर दिखाई दे तो वो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहां जाके आप रिपोर्ट कर सकते हैं। हाँ जी, thank you so much दोस्त। चलिए let us begin. Question number 1 से शुरू करते हैं। Which equipment is used for measuring the level of physical activity done by a human being? आजकल जैसे आप देखते होंगे अपने जो वॉचेस होती हैं या स्मार्ट वॉचेस होती हैं, उनके अंदर भी आप अपनी डे टू डे जो हेल्थ एक्टिविटीज हैं वो आप ट्रैक करते हैं। आप कितने स्टेप्स जो हैं दिन के अंदर चले हैं, आपकी हार्ट रेट क्या है, आपका जो ब्लड ऑक्सीजन लेवल है वो क्या है, तो ये सारे फंक्शन जो हैं वो उसके अंदर अवेलेबल रहते हैं। सिमिलरली एक आपके पास इंस्ट्रूमेंट होता है जिसको आप बोलते हैं पीडोमीटर, जो कि आपकी सारी एक्टिविटीज जो हैं इनको स्टेप्स हो गए, ऐसी एक्टिविटीज को वो ट्रैक कर सकता है। तो this is pedometer.
In which of these types of stream is the stream bed level lower than the level of water table in adjoining aquifer? मतलब यहां पे आपके पास ये कोई रिवर है, इसके अंदर वाटर टेबल यहां पे है कुछ, या फिर ये रिवर का जो लेवल है वो ये है। तो आपसे ये कह रहा है कि स्ट्रीम का बेड लेवल जो है, यानी कि ये बेड लेवल हो गया इसका, स्ट्रीम का बेड लेवल एडजॉइनिंग एक्वीफर यानी कि इसके आसपास की जो वाटर टेबल है उससे थोड़ा नीचे है। तो ऐसी स्ट्रीम को हम क्या बोलते हैं? पेरेनियल स्ट्रीम होती है। एफिमेरल स्ट्रीम जो होती है, एफिमेरल स्ट्रीम के अंदर ग्राउंड वाटर का कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं होता। ग्राउंड वाटर टेबल जो है वो रिवर बेड से भी, इससे भी नीचे होती है ग्राउंड वाटर टेबल, तो उसके अंदर इसका कोई कंट्रीब्यूशन ही नहीं होता। तो सेकंड का जो हमारा करेक्ट आंसर है वो ऑप्शन थ्री हो जाएगा। Which of the following methods in surveying is also called as loose needle method? Loose needle method जो है वो किसको बोलते हैं? फर्स्ट क्वेश्चन जो है सर्वेइंग के अंदर बिल्कुल स्टार्टिंग में जो हम पढ़ते हैं ना, ओडोमीटर क्या होता है? ओडोमीटर आपको जो व्हीकल्स होते हैं, व्हीकल के अंदर ओडोमीटर आपको क्या बताता है कि आपका व्हीकल कितना रन कर चुका है, कितना चल चुका है। जो रीडिंग देखते हैं ना आप कि तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार किलोमीटर ये व्हीकल चल चुका है, तो वो ओडोमीटर बताता है। स्पीडोमीटर स्पीड बताता है। पैसोमीटर जो है वो पेस, मतलब कितने कदम आप चल रहे हैं वैसे नाप देते हैं, वो बताता है। तो ये पास मीटर लिखा हुआ है, पैसोमीटर होता तो फिर भी हम उसको लिखते। स्पीडोमीटर जो है ये हमारी एक्टिविटीज को ट्रैक करके बताता है। क्वेश्चन नंबर थ्री पे थे हम। Which of the following methods in surveying is called as loose needle method? Chain या कंपास ट्रैवर्स जो सर्वे हम करते हैं, चेन एंड कंपास ट्रैवर्सिंग जो हम करते हैं, जिसके अंदर हर एक पॉइंट के ऊपर हम क्या लेते हैं, मैग्नेटिक बेयरिंग जो है वो कैलकुलेट करते हैं, तो वो कौन सा मेथड कहलाता है? Loose needle method. Loose needle method के अंदर क्या होगा, हर जगह पर जाके आपने मान लीजिए ये लाइन थी तो यहां से लेके यहां से यहां आपने मैग्नेटिक बियरिंग कैलकुलेट की, फिर उसके बाद नेक्स्ट फिर मैग्नेटिक बियरिंग कैलकुलेट की, फिर उसके बाद नेक्स्ट फिर से मैग्नेटिक बियरिंग कैलकुलेट की, एंड सो ऑन।
क्योंकि हर जगह पर मैग्नेटिक बीयरिंग कैलकुलेट करते हैं तो उससे चांसेस होते हैं कि लोकल अट्रैक्शन जो है वो भी हर जगह प्रेजेंट हो सकता है, तो उसका भी एरर जो है वो इसके अंदर इंक्लूड हो सकता है, तो थोड़ा कम एक्यूरेट होता है। तो फास्ट नीडल मेथड जो होता है वो ज्यादा एक्यूरेट होता है, क्योंकि फास्ट नीडल मेथड के अंदर हम इंक्लूडेड एंगल भी कैलकुलेट कर लेते हैं। Next question, which of these is a negative error? इनमें से कौन सा एक नेगेटिव एरर है? बैड रेंजिंग, बैड रेंजिंग की अगर हम बात करें तो आपको पॉइंट ए से लेके पॉइंट बी तक अगर आपको कनेक्ट करना था तो आपने जो पॉइंट्स अडॉप्ट किए होंगे, मतलब ए से बी तक जरूरी नहीं है कि इतनी लंबी आपके पास चेन या टेप हो, तो आपने उसके अंदर इंटरमीडिएट पॉइंट्स जो है वो एस्टेब्लिश किए होंगे जो कि इस लाइन ए बी के अलोंग लाई करें, लेकिन हो सकता है आपने इन पॉइंट्स को इधर उधर कर दिया हो, तो उसके कारण आपका जो डिस्टेंस मेजर हुआ होगा वो कुछ यूँ हुआ होगा, तो आपने ज्यादा डिस्टेंस मेजर कर लिया। तो अगर हम एरर की बात करें तो एरर जो है वो किसके बराबर होता है, measured value minus true value. अब इस केस में आप मेजर करके डिस्टेंस ज्यादा बता देंगे तो एरर क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, यहाँ पे तो पॉजिटिव हो गया। फिर उसके बाद वेरिएशन इन टेम्परेचर, अब टेम्परेचर के केस में दोनों है, श्रिंक भी कर सकती है वो, एक्सपेंड भी कर सकती है, तो पॉजिटिव नेगेटिव दोनों एरर हो सकते हैं। बैड स्ट्रेटनिंग के केस में अगर आप देखेंगे तो आपने चेन को या टेप को स्ट्रेट नहीं रखा, तो जब चेन या टेप को अगर स्ट्रेट नहीं रखा है आपने तो आप ज्यादा डिस्टेंस मेजर करके ही बताएँगे, तो वो भी एरर पॉजिटिव हो गया, मेजर्ड वैल्यू ज्यादा ही बताएँगे। बचा कौन सा आपका, डी बचा। सैग इन चेन, सैग में भी तो ज्यादा बताएँगे आप। देखो एक एक करके दोबारा समझ लीजिए। बैड रेंजिंग, बैड रेंजिंग में आपको पता लग गया कि पॉइंट जो है ए बी ये था, सी डी ई बीच में एस्टेब्लिश किए, तो C D E straight line में नहीं किया आपने, इधर उधर कर दिए, तो ज्यादा डिस्टेंस मेजर करके आप बताएँगे, तो मेजर्ड वैल्यू ज्यादा हो गई, तो पॉजिटिव हुआ। वेरिएशन इन टेम्परेचर में हमने बोला कि पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों हो सकते हैं, डिपेंड करता है टेम्परेचर बढ़ रहा है घट रहा है, उनके ऊपर डिपेंड करेगा। बैड स्ट्रेटनिंग, आपने चेन या टेप को स्ट्रेट नहीं रखा, अगर स्ट्रेट नहीं रखा है तो ऑब्वियसली आपने डिस्टेंस ज्यादा मेजर करके बताया, तो फिर से क्या हो गया, मेजर्ड वैल्यू ज्यादा हो गई ट्रू वैल्यू से, तो ये भी एरर की बात हो रही है यहाँ पर, which of these has a negative error, तो ये भी positive error. Sag in chain की अब अगर हम बात करें तो अब ए और बी के बीच में ये डिस्टेंस मेजर करना था, लेट से ये 20 मीटर था या फिर लेट से ये 15 मीटर था, आपने चेन या टेप को ऐसे सैग करवाया, जब सैग करवाएँगे तो आप इसे 15 मीटर की जगह 15.1 मीटर या कुछ और ज्यादा बताएँगे आप, तो इस केस में भी आप मेजर करके जो वैल्यू बता रहे हैं वो ज्यादा बता रहे हैं एज कंपेयर टू जो इसकी ट्रू वैल्यू है, तो ये एरर क्या हो गया, पॉजिटिव हो गया। तो अब हमारे पास एक ही ऑप्शन बचता है, वेरिएशन इन टेम्परेचर, जो कि नेगेटिव पॉसिबल हो सकता है।
अगर टेम्परेचर, अब टेम्परेचर के केस में आप देख लीजिए कि अगर टेम्परेचर बढ़ा, अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो टेम्परेचर बढ़ने के कारण मान लीजिए आपकी चेन या टेप जो थी वो 20 मीटर की थी, अब वो एक्सपेंड होके टेम्परेचर बढ़ने के कारण वो एक्सपेंड होके कितने की हो चुकी है, वो हो चुकी है 20.1 मीटर की। तो अब अगर एक्चुअल में कोई एक 20.1 मीटर का डिस्टेंस होगा, उससे अगर हम मेजर करेंगे इस चेन या टेप को यूज करके 20.1 मीटर के डिस्टेंस को मेजर करेंगे, तो अब ये चेन या टेप तो एक्सपेंड हो चुकी है, इसके ऊपर जो यहाँ पर नंबरिंग है, जो इसके ऊपर मार्क्स मार्किंग कर रखी है 20 मीटर वाली, वो तो ये बताएगी ना कि ये 20 मीटर डिस्टेंस है। तो इस केस में मेजर करके जो वैल्यू बताई जाएगी वो तो होगी 20 मीटर, जबकि ट्रू वैल्यू जो लाइन की है वो है 20.1 मीटर। आपको पता है कि ए बी सी डी में पहले ई आएगा, फिर एम आएगा, फिर टी आएगा। तो error is equal to measured value minus true value, तो मेजर्ड वैल्यू यहाँ पर कम है as compare to true value. तो इस केस में जब टेम्परेचर बढ़ेगा, व्हेन टेम्परेचर इंक्रीजेस, तो वो नेगेटिव होगा। सैग करेक्शन हमेशा नेगेटिव होता है, क्वेश्चन में आपसे एरर पूछा है। Next, which type of chain measures 100 feet long? हाँ, correction is opposite to error. Fifth का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Engineer chain 100 feet, 100 links, 100 by 100। Next question, in foundation the offset of traditional bricks is taken as. Foundation की अगर हम बात करें तो नीचे जो ब्रिक्स का जितना आप ऑफसेट निकालेंगे या ऑफसेट जो लेंगे वो कितना कंसीडर किया जाता है? That is considered to be 5.7 centimetre. Next, the total cost of a building is 2 lakh. If the scrap value is 20,000, what is the annual depreciation of the building assuming the life of building as 60 years? अब बिल्डिंग जो है वो कितने की है? 2 लाख की है। जब उसकी लाइफ खत्म हो जाएगी तो उसकी स्क्रैप वैल्यू जो बनेगी वो कितनी बनेगी? 2000 बनेगी। अब ये कितने सालों में ऐसा होगा? ये 60 इयर्स में ऐसा होगा। डिवाइड बाय 60 कर दीजिए, सॉरी 20,000 है ये यहाँ पे, तो 180,000 बाय 60, थ्री थाउजेंड आ जाएगा। तो ये स्ट्रेट लाइन डेप्रिसिएशन मेथड के अकॉर्डिंग कैलकुलेट कर रहे हैं हम, फिक्स्ड परसेंटेज के अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। जैसे अगर आपको ये बोला जाए कि हर साल बिल्डिंग की जो वैल्यू है वो दस परसेंट से कम हो रही है, तो हर साल दस दस परसेंट आप कम करते जाएं। इस साल मान लीजिए अगर एक लाख है तो अगले साल जो है वो नब्बे हज़ार हो जाएगी, उससे नेक्स्ट ईयर उसमें से टेन परसेंट माइनस कर दीजिए तो एटी वन थाउजेंड हो जाएगी, फिर नेक्स्ट ईयर उसमें से टेन परसेंट माइनस कर दीजिए and so on. Next question, in case of abstract of estimated cost, what percentage of total cost is added to meet the expenditure of a work charge establishment? ऐसे लोग जिनको आप परमानेंटली हायर नहीं करते हैं, जैसे मान लीजिए सिक्योरिटी के लिए आप रख रहे हैं किसी को, कंसल्टेशन ले रहे हैं आप, तो वर्क चार्ज एस्टेब्लिशमेंट जो है वन पॉइंट फाइव से two percent. Next question, which of these errors are considered as blunders? मतलब छोटी मोटी गलती हो जाए तो एरर है, और बहुत ही बड़ी मिस्टेक जो होती है उसे हम क्या बोलते हैं? ब्लंडर। जैसे आप करते हैं गलतियां और आपका दोस्त क्या करता है? ब्लंडर करता है। तो error while reading the tape, तो टेप को रीड करते वक्त हो सकता है थोड़ा बहुत इधर उधर एरर हो गया तो वो छोटा एरर है। Incorrect length of tape, tape incorrect है तो भी इतना ज्यादा वेरिएशन नहीं आएगा। टेम्परेचर की वजह से आएगा वो भी इतना ज्यादा चेंज नहीं आएगा, इतनी ज्यादा डिस्क्रिपेंसी नहीं आएगी। Incorrect counting of tape length, कि पांच बार टेप से मेजर किया या छह बार मेजर किया, पूरी एक टेप ही गायब कर दी, तो वो क्या हो जाएगा? ब्लंडर हो जाएगा। ऑप्शन डी या फोर्थ वाला। Which of the following is not a temporary adjustment in the surveyor compass? इनमें से टेम्परेरी एडजस्टमेंट, टेम्परेरी एडजस्टमेंट वो एडजस्टमेंट जो आप जब भी इंस्ट्रूमेंट को सेटअप करेंगे कहीं पे तो आपको एडजस्ट करना ही पड़ेगा, उसकी सेंटरिंग कर रहे हैं, उसकी लेवलिंग कर रहे हैं या फिर फोकसिंग कर रहे हैं, तो ये सारे टेम्परेरी एडजस्टमेंट हो जाते हैं। Adjustment of the pivot point, जिसके अबाउट वो रोटेट करता है, अगर वो एडजस्ट कर रहे हैं तो वो क्या है उसका परमानेंट एडजस्टमेंट। हाँ जी, जिन दोस्तों ने अभी तक सेशन को लाइक नहीं है वो सेशन को लाइक कर सकते हैं, ऐसा आपके मित्र कह रहे हैं। Next question, in canal irrigation which of the following does not affect the amount of water which can be derived from the river into the main canal? कि आपके पास यहां से रिवर जा रही थी, रिवर में यहां पे हमने कैनाल हेडवर्क्स जो है वो बनाए, यहां से ऑफ टेकिंग कैनाल निकली, अब आपसे ये पूछ रहा है कि इनमें से कौन सा फैक्टर ऐसा है जो ये इफेक्ट नहीं करेगा इसको। Water available in the river, फर्क पड़ेगा ना, ड्राई सीजन है, वाटर लेवल कम होगा तो कैनाल में भी कम आएगा। अगर बारिश हो रही है मानसून के दौरान, खूब सारा पानी यहाँ पे रिवर में आ रहा होगा, कैनाल के अंदर भी वो अच्छे से जाएगा। तो पहला फैक्टर तो करेगा फर्क। कैनाल कैपेसिटी, ये भी तो करेगा कि अब रिवर से पानी कितना कैनाल में आएगा, वो इस पे भी तो डिपेंड करता है ना कि कैनाल की कैपेसिटी कितनी है, वो कितना पानी ले सकती है। Shore of the another canal taking off from the river, another canal इसके आसपास से कहां से निकल रही है, वो भी इसको इंपैक्ट कर देगी कि इसका वाटर जो है वो कितना, इसके अंदर कितना वाटर जाएगा, उसको भी इंपैक्ट करेगी। रिवर का बेड स्लोप, क्या रिवर का बेड स्लोप यहां पे आके फर्क डालेगा? रिवर का बेड स्लोप चाहे कुछ भी है, हम यहाँ पे लाके डाइवर्जन हेडवर्क बना रहे हैं, यहाँ पे लाके पानी को हमने रोक दिया है, यहाँ पे हमने स्टिल वाटर पॉकेट बनाई जिसको हम अंडर स्लूइस वाली पॉकेट जो होती है वो बोलते हैं। डिवाइड वॉल बनाया, यहाँ पे डिवाइड वॉल बना के अंडर स्लूइस पॉकेट बनाई, उससे हमने पानी को यहाँ पर कैनाल में ले आए हम। तो रिवर का स्लोप जो है, रिवर का बेड स्लोप जो है वो इंपैक्ट नहीं डाल रहा है, तो ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर हमारा। Which of the following concrete linings is suitable for all channel sizes and high for high and low velocity? High और लो वेलोसिटी के लिए अगर हम बात करें तो सबसे जो अच्छी लाइनिंग है वो कौन सी है? कंक्रीट लाइनिंग जो है वो सबसे बढ़िया है। The ordinates of the derivation of unit hydrograph are divided by dash to get the ordinates of DR unit hydrograph. Unit hydrograph बताने के लिए DR का जो यूनिट हाइड्रोग्राफ है उसको हम किससे डिवाइड करते हैं? रन ऑफ डेप्थ से। 13 का 3 होगा correct answer. Next, a brick wall in which each course consist of alternate headers and stretchers. हर एक कोर्स के अंदर क्या होगा? स्ट्रेचर है, हेडर है, फिर उसके बाद स्ट्रेचर है, हेडर है, एंड सो ऑन। इसे क्या बोलेंगे? Flemish bond. It will be known as Flemish bond. Next, when the total benefits, जो फायदे हैं किसी प्रोजेक्ट के, वो एक्सीड कर जाते हैं टोटल एस्टिमेशन जो कॉस्ट का होता है, एस्टिमेटेड कॉस्ट मतलब टोटल कितना खर्चा आएगा उससे ज्यादा अगर उसके बेनिफिट्स निकल के आते हैं तो हम उस प्रोजेक्ट को क्या बोलते हैं कि ये प्रोजेक्ट क्या है, ये प्रोजेक्ट फीजिबल है।
हम ऐसे ये डे टू डे, अ, जो हमारी भाषा के अंदर भी यूज करते हैं ना, ये काम यार फिजिबल है या नहीं है, हो सकता है या नहीं, तो ये प्रोजेक्ट क्या हो जाएगा, फिजिबल हो जाएगा। Which of these tapes are made of an alloy of steel and nickel? A B C D में पहले एन आता है, फिर उसके बाद एस आता है, तो निकल और स्टील से बना हुआ होता है। पहले अगर हम बात करें तो 36 आता है, बाद में अगर हम देखें तो 64 आता है। ये इसका कॉम्पोजिशन होता है और टेप का नाम है इनवार। चलिए next, the slope of the slope of an irrigation canal is generally at what level when compared to the ground slopes in a head reach of canal. Canal जहां से शुरू हो रही है, हेड रीच में अगर हम बात करें तो वहां पर अगर कैनाल जनरली शुरू होगी, हेड रीच उसका कहां पर होगा, एलिवेटेड एरियाज पे ही होगा, जहां पे रिवर आ रही थी और रिवर से हमने उससे कैनाल जो है वो लेके आए, फिर कैनाल को रिज लाइन के अलोंग लेके आए हम, टॉप जो एलिवेटेड पॉइंट्स हैं उनके अलोंग हम लेके आए, तो उसके आसपास की जो लैंड होगी उसका स्लोप तो ज्यादा होगा, कैनाल का स्लोप कम होगा, क्योंकि हेड रीच में ही अगर कैनाल का स्लोप हमने बहुत ज्यादा दे दिया तो फिर तो पानी एकदम बहुत तेज स्पीड से आएगा। So slope of irrigation canal is generally at lesser level when compared to ground slopes in a head reach of canal. Next, in which of these constructions is earthwork in excavation not considered? मतलब जब आप वॉल्स बनाते हैं जनरली, अब चाहे वो कोई, कोई भी वॉल है, चाहे यूटिलिटी एरिया की वॉल हो गई, चाहे आप बात करें फोयर एरिया, जब मतलब घर के अंदर आप एंटर करते हैं तो जो एरिया होता है फोयर एरिया कहते हैं उसको, तो फोयर एरिया वॉल्स हो गई, वॉल्स हो गई, इन सब के लिए अर्थवर्क करना ही पड़ेगा आपको, एक्सकेवेशन करना ही पड़ेगा, फिर उसके बाद आप उसकी फाउंडेशन बनाएंगे वहां पे। स्टोन्स के लिए, स्टेयर्स जो है इनके लिए जरूरत नहीं है। Next question, up to what length do dug wells have to be penetrated below the water table? कि जब आप वेल बनाएंगे, कुआं खोदेंगे अगर आप, तो ग्राउंड वाटर टेबल अगर आ जाती है तो ग्राउंड वाटर टेबल से नीचे कितना आप उसे डिग करते हैं? 4 से 6 मीटर, 4 टू 6 मीटर, 4 टू 6 मीटर।
Next question, which are the roads that connect district headquarters and important cities of a state? 20 का करेक्ट आंसर हो जाएगा option 1, state highways, state highway. Perfect. Next question, if a material is subjected to only shearing stress, सिर्फ और सिर्फ shear stress लग रहा है उसके ऊपर, तो हम उसे क्या बोल देते हैं? सिंपल shear या प्योर shear लग रहा है। हाँ जी दोस्त, पीडीएफ मिल जाएगी। नेक्स्ट, सिंपल shear बोल देंगे। The ratio of discharge over the notch or weir to the cross sectional area of a channel is known as, क्या कहते हैं इसे, क्या बोलेंगे इसे? वेलोसिटी ऑफ अप्रोच। या वैसे भी आप देख लीजिए डिस्चार्ज अपॉन एरिया आप कर रहे हैं, Q equals to V होता है, V equals to Q by A हो जाएगा। वेलोसिटी ऑफ अप्रोच, जिसकी वजह से एडिशनल हेड भी कंसीडर करते हैं फ्लूइड मैकेनिक्स में, अगर आपको याद हो तो। When no external force is required to rotate the fluid mass, that type of flow is known as, या तो हो सकता है इनिशियली कुछ हमने टॉर्क प्रोवाइड कर दिया था और बाद में उस जो शुरुआत में टॉर्क प्रोवाइड किया था उसकी वजह से ही वो रोटेट करता जा रहा है, या फिर अपने आप ही, जैसे वॉश बेसिन के अंदर अगर हम बात करें तो जब आप टैप ऑन कर देते हैं पानी जो जाता है, तब वो जो वोर्टेक्स हो, जो वो वोर्टेक्स होता है वो किस टाइप का वोर्टेक्स होता है? That is free vortex flow. Force के अंदर एक्सटर्नल टॉर्क प्रोवाइड करनी पड़ेगी हमें। The maximum stress at which even a billion reversal of stress cannot cause failure of the material is called as. अब ये तो थोड़ी बड़ी ही बात कर दी उसने बिलियन वाली, लेकिन आप यूँ समझ लीजिए कि वो स्ट्रेस वैल्यू जहाँ तक रिवर्सल ऑफ स्ट्रेस की वजह से, कभी कंप्रेशन कभी टेंशन, उसकी वजह से साइक्लिक लोडिंग्स की वजह से फेल ना हो मटेरियल, तो उसे हम उसकी एंड्योरेंस लिमिट कहते हैं। नेक्स्ट, तो universal gas constant is equal to, universal gas constant किसके बराबर होता है? 8314 जूल पर केजी मोल केल्विन।
Next question, the field density of a natural soil deposit और of a compacted soil deposit, यानी कि हमें यूनिट वेट पता करना है। यूनिट वेट पता करने के मेथड मैंने आपको पहले भी सॉइल मैकेनिक्स में बोला है कि अगर हम सिंपल क्वेश्चंस की बात करें जेई एग्जाम्स की, तो आपसे यही पूछता है कि कौन सा मेथड किस चीज़ का है, और अगर थोड़ा हायर लेवल पे जाएँगे तो फिर आपसे बस डेटा दे देगा कि हमें इतना वेट मिला, इतना वॉल्यूम मिला, वाटर कंटेंट इतना है, तो छोटी सी कैलकुलेशन करके आपको वहां पर ड्राई यूनिट वेट बताना होता है। तो इनमें से अगर हम बात करें calcium carbide alcohol method, pycnometer, तो ये सब तो किसके हैं? Water content, water content, water content. Rubber balloon method या जो हमने वैक्स वाला मेथड पढ़ा था, ये मेथड कौन से हो जाते हैं? ये यूनिट वेट पता करने के। पिक्नोमीटर आपका बताता है एक तो स्पेसिफिक ग्रेविटी, एक वाटर कंटेंट को बताता है। तो बहुत सिंपल से क्वेश्चन है दोस्त। Which instrument is used to measure the pressure of fluid? Pressure of fluid के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट यूज करते हैं? मैनोमीटर। क्वेश्चन नंबर 28, बहुत बढ़िया। Which is the estimate that is conducted when additional works are done after completion of original works? कुछ और एडिशनल काम आ गया कि इसके साथ ये भी कर दीजिए, तो उसे हम क्या बोलेंगे? सप्लीमेंट्री एस्टिमेट बोलेंगे। बाद में रिक्वायरमेंट आ गई कुछ और एड ऑन करने की। आपने घर बनवाया, फिर उसके बाद आप कह रहे हैं कि स्विमिंग पूल तो रह ही गया, वो भी बना ही दीजिए। उसके लिए मतलब ये तो चलो ठीक है, छोटा सा एग्जांपल है, इसके लिए तो क्या ही एस्टिमेट बनाएंगे, लेकिन जब बड़े प्रोजेक्ट्स की अगर आप बात कर रहे हैं उसमें कुछ और, कुछ और ऐड ऑन करना है, जैसे कोई रेजिडेंशियल सोसाइटी बनाई आपने, उस रेजिडेंशियल सोसाइटी के बाद उसमें आपको कोई क्लब हाउस रह गया, वो ऐड ऑन करना है या कुछ और चीज़ें करनी है तो वो कर सकते हैं। नेक्स्ट, स्विमिंग पूल, हाँ अच्छा, स्विमिंग पूल तो एवरेज लोगों के लिए होता है, it is for middle class, आप लोग तो जकूजी वाले हैं। The stress at which the load starts reducing and extension increases is called as. 30 बता दीजिए, 30 पे तो अभी आया ही नहीं है।
यहां से अगर हम बात करें माइल्ड स्टील कर्व कुछ इस तरीके से, माइल्ड स्टील कर्व के अंदर यहां पे आपके पास आ जाएगा प्रोपोर्शनल लिमिट, फिर उसके बाद आ जाएगी इलास्टिक लिमिट, फिर उसके बाद upper yield point, lower yield point. तो यहां पर परमानेंट डिफॉर्मेशन जो स्टार्ट हो जाता है, permanent deformation upper yield point के बाद शुरू हो जाता है। यहीं पे अपर यील्ड पॉइंट के बाद आप ये बोल देते हैं ना कि यील्डिंग स्टार्ट हो चुकी है, अब उसकी परमानेंट डिफॉर्मेशन स्टार्ट हो चुका है। Next, for which type of material is there no change in the rate of strain? कहने का अर्थ है कि उसमें कौन से मटेरियल जिसमें स्ट्रेन जो है वो आता ही नहीं है, उन्हें क्या बोलते हैं? सॉफ्ट मटेरियल बोलेंगे, हार्ड मटेरियल बोलेंगे, void material, brittle material. Brittle होगा, विदाउट गिविंग एनी इलोंगेशन टूट जाएगा वो। Next question, which law states that the rate of increase of pressure in a vertical direction is equal to the weight density of a fluid at a point? इसका हम डेरिवेशन करते हैं, बहुत ही छोटा सा प्यारा सा डेरिवेशन होता है, और उसके अंदर लास्ट में जाके हम वहां पे ये लिख देते हैं कि rate of change of pressure या प्रेशर का change with respect to vertical direction is equal to weight density या यूनिट वेट, ये लिखते हैं। और फिर उसे हम क्या बोल देते हैं कि ये कहलाता है हाइड्रोस्टैटिक लॉ। हर कुछ पास्कल थोड़ी ना सब कुछ पास्कल हो जाएगा दोस्त। पास्कल्स लॉ क्या बोलता है? पास्कल्स लॉ ये बोलता है कि किसी स्टैटिक फ्लूइड, रुके हुए फ्लूइड के अंदर हर तरफ से जो प्रेशर है वो क्या होगा, सेम होगा। ये है पास्कल लॉ। हाइड्रोस्टैटिक लॉ होगा इसका correct answer. Water which is chemically combined with the products of hydration and is non evaporable is called as, मतलब आप बोलते हैं ना जब आप सॉइल को अगर आप हीट करते हैं तो 105 डिग्री तक हीट करते हैं इनऑर्गेनिक सॉइल को, उससे ज़्यादा अगर आप हीट करेंगे तो उसका स्ट्रक्चरल वाटर जो है वो इवेपोरेट हो जाता है, तो उसे हम क्या कह रहे हैं यहाँ पर, कंबाइंड वाटर, उसे कंबाइंड वाटर कहेंगे। Next, a real fluid in which the shear stress is directly proportional to the rate of shear strain, Newtonian fluid की डेफिनेशन दी हुई है, simple question. Next, which equation is derived by considering the motion of fluid element along a streamline? तो ये टॉपिक जब हमने पढ़ा था तो हमने दो बातें की थी।
देखिए जब हमने पढ़ा था ये टॉपिक तो सबसे पहले हमने शुरू किया था फ्लूइड काइनेमेटिक्स। फ्लूइड काइनेमेटिक्स के अंदर हमने बात की थी कि फ्लूइड जो है वो मोशन में है but without reference to the force. Force की बात वहां पर नहीं कर रहे थे। तो फ्लूइड काइनेमेटिक्स पढ़ते वक्त शुरू में सबसे पहले हमने दो टाइप की अप्रोच की बात की थी। पहला लेग्रांजियन अप्रोच थी, दूसरी यूलेरियन अप्रोच। लेग्रांजियन अप्रोच के अंदर एक इंडिविजुअल पार्टिकल के ऊपर फोकस करते हैं कि उस पार्टिकल की प्रॉपर्टीज, वो पार्टिकल कैसे बिहेव कर रहा है, उसकी वेलोसिटी क्या है, वो सारी स्टडी करते हैं। यूलेरियन अप्रोच के अंदर हम किसी स्ट्रीम लाइन के अलोंग या फिर किसी सेक्शन के ऊपर जाके हम स्टडी करते हैं कि हाँ इस सेक्शन की प्रॉपर्टीज क्या है, यहाँ पर वेलोसिटी क्या है, यहाँ पर डेंसिटी क्या है, सारी प्रॉपर्टीज के बारे में बात करते हैं। ठीक है, next, The distance between the centroid of area of tension reinforcement and the maximum compression fiber is called as. सबसे ज्यादा कंप्रेशन में जो फाइबर आएगा वो टॉप मोस्ट होगा और टेंशन एरिया रिइंफोर्समेंट के सीजी से डिस्टेंस इसका centroid of area of tension reinforcement से लेके टॉप मोस्ट फाइबर तक का जो डिस्टेंस होता है इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं effective depth. Perfect, effective depth कहलाता है ये। Next question, change in unit length of material to the unit change in temperature is called as, क्या कहलाता है? Change in unit length of material to the unit change in temperature is called as, इसे क्या बोलेंगे? टेम्परेचर का स्ट्रेस हो जाएगा। Next, forces that cause shortening are called as, किसी मटेरियल को शॉर्ट कर देती हैं वो कौन सी फोर्सेस होती हैं? पुश फोर्सेस होती हैं या फिर आप यूं कहिए कि कंप्रेसिव फोर्सेस होती हैं जो किसी मटेरियल की लेंथ को कम करती हैं। सिंपल एकदम बच्चे भी बता देंगे ऐसे सवाल का answer. The distance measured from the exposed concrete surface to the nearest surface of the reinforcing bar is called as, कि अगर कोई भी बाहर से बाहर, मतलब ये वाला सरफेस जो है, अब ये एक्सपोज्ड टू एनवायरनमेंट है, चाहे इधर से बात कर लीजिए, अब रिइंफोर्समेंट लगी हुई थी, ये मेन रिइंफोर्समेंट थी, यहां पर शियर रिइंफोर्समेंट भी लगा रखी है अगर हमने, तो आउटर एक्सपोज्ड सरफेस से कोई भी नियरेस्ट जो सबसे पास रिइंफोर्समेंट उसको पड़ रही है, तो ये जो डिस्टेंस है, ये डिस्टेंस क्या कहलाता है? ये डिस्टेंस कहलाएगा क्लियर कवर।
From centre is effective cover, nominal cover, clear cover same ही है। हाँ जी, पुराने ज़माने में थोड़ा इनके बारे में अलग से डेफिनेशंस होती थी, अभी नॉमिनल और क्लियर दोनों ही सही हैं, ए और बी दोनों ही करेक्ट हैं, दोनों ही सही हैं। Next, for which class of brick crushing strength should not be less than, अगर फर्स्ट क्लास की बात करें तो 10.5, सेकंड की अगर हम बात करें तो 7, ठीक है। Next, which apparatus is used to find the soundness of cement? Soundness of cement किस अपरेटस की मदद से हम पता करते हैं? ली चैटलियर अपरेटस की मदद से। ठीक है दोस्तों, काफी जल्दी कवर हो गए हमारे ये क्वेश्चंस। इसी तरीके के और सेशंस जो हैं वो हम करते रहेंगे। कल सुबह 8 बजे हमारा सेशन है जिसके अंदर JSSC JE के लिए हम प्रैक्टिस क्वेश्चंस जो है वो करेंगे, साथ ही में जानेंगे उस, उस एग्जाम के अंदर अब तक कैसे क्वेश्चंस आए थे या फिर कैसा ओवरऑल पैटर्न जो है वो रहता है। तो ये एग्जाम्स जो है अपकमिंग कुछ दिनों के अंदर होने वाले हैं, इन्हीं सब का डिस्कशन जो है वो हम करते रहेंगे। अभी शाम को 9 बजे अनअकैडमी की स्पेशल क्लास के अंदर आरसीसी से रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो हम करेंगे। तो आरसीसी का टेस्ट सेशन कह लीजिए या फिर वहां पर 40 क्वेश्चंस जो है वो हम आरसीसी के करेंगे। अगर आपने अभी तक इस सेशन को लाइक नहीं किया तो लाइक कर सकते हैं, अपने दोस्तों के साथ आप इसे शेयर कर सकते हैं। ये लाइव स्ट्रीम खत्म होने के बाद कमेंट्स करने के ऑप्शन आ जाएंगे आपके पास, तो अब से मतलब 5 मिनट बाद तो आप कमेंट करके भी बता सकते हैं जो भी आपके वैल्यूएबल फीडबैक्स हैं, जो भी आपके सजेशन है, जो भी आप चाहते हैं कि हाँ किस पर्टिकुलर एग्जाम से रिलेटेड या जो भी आपको लगता है कि हाँ आप शेयर कर सकते हैं, और बाद में उसी चीज के ऊपर भी हम सेशन जो हैं वो रखेंगे। Okay, thank you so much. मेरा नाम है Sandeep Jyani, civil 101 पर नए हैं तो Subscribe कर लीजिए, सेशन को लाइक एंड शेयर कर सकते हैं, एंड टेक केयर। मिलते हैं 9 बजे अनअकैडमी की स्पेशल क्लास में। Thank you so much.